भारत में सबसे ज़्यदा रेडियेशन फैलाने वाले आठ मुबाइल है जो कि मैं आपको इस वीडियो में अश्टेप बेश्टेप बताने वाला हूं जिससे कि आपका सरीर को खत्रा है सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों भारत में सबसे ज़्यदा रडियेशन फैलाने वाले आठ मुबाइल ऐसे हैं जिससे कि आपके सरीर को बहुत खात्रा है चलिए स्टेप आपको मैं बताता हूं दोस्तों अगर आज हम कहें आपसे कि आप किसी भी मुबाइल को खर दे तो उसका सार भैलू कितना है और आपको बता दे कि हम मुबाइल से खात रहे ता आप लोग यकीन ही नहीं करेंगे मुबाइल से खत्रा है लेगि मैं आपको बता दो कि मुबाइल से खत्रा है तो अब यहां पर कोशन उठता है कि सार भैलू क्या है सार भैलू एस्पैसफिक एपसॉर्शन रेट है जिस मोबाइल में जितना ही सार भैलू कम रहेगा वह मोबाइल इतना ही रेडियेशन को कम करेगा और आपके सरीर को थोड़ा सा भी नुकसान भी नहीं होगा इसलिए जब आप मोबाइल करने जाते हैं तो सार भैलू को चेक कर ले और चेक करके तभी मोबाइल खर दे और अब चेक करते हैं तो चेक करने के पाचात सार भैलू कम ही वाला मोबाइल ले जिससे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यह सब मोबाइल जो है जिसमें सार भैलू अधिक है अगर आप जो स्क्रीन पर दिख रहे हैं यह सब अगर आप मोबाइल यूज करते हैं तो आपके सरीर को बहुत बड़ा नुकसान है क्योंकि यह जदा रेडियेशन उद्पन करती है मोबाइल इसलिए यह मेरा सजेशन है जब भी आप मोबाइल को खरीदने जाए तो सारव है वह जब जिफे कर लेगा उतना आपके लिए खत्रा आपक मोबाइल उतना ही रेडियेशन देगा अगर जितना कम रहेगा आपके लिए बहुत अच्छा है शुरक्षित है तो जब आप मोबाइल कर दे तो सारव है लुको चेक कर लिए नहीं तो अगलेते हैं अधिक सार भ भारत में कुछ यहीं चुनींदा मुबाइल है जो कि आप देखी चुके जिस्ते कि ज्यादा रेडियाशन फैलता है अगर आप उस मुबाइल को लेते हैं तो आपको जयदा नुक्सान हो सकता है इसलिए मैं कहूंगा कि आप उस मुबाइल को नहीं खर दें फूंस ज्यादा आपको अपने सरीर के फिक्र होनी चाहिए अपने सरीर को अच्छी से रखना चाहिए भार सरकार द्वारा मैक्सिमम 1.6 सार भैलू को ही अलाव किया गया है उससे अधिक नहीं यह वीडियो कैसा लगा कमेंट शक्राइक सर्वाइए अगर में वीडियो पसंद आये तो मेरे वीडियो को लायक किautama जीए मैं staff के और जो वद्वां किर्शा करके के ऊल कर लोश्य spy और जाहिंद वंदम हातर है